शुरुआत से कहते रहें कि ED हो, CPI हो या income tax हो एक तरह से बीजेपी का पार्टी का प्रकोस्ट के रूप में काम करती है और ये सन्विधारिक संस्थाएं है, जाच एजन्सियां है, जो देश की सबसे बड़ी दुर्भागी पूर्द है, कि आज जितनी भी जाच एजन्सियां है, एक बीजेपी का पार्टी का प्रकोस्ट जैसे होता है, वैसे बन की रहेगी है मतलब बीजेपी के हाथ में खेलोना और हमको दुख इस बात का है, कि जितने लोग भी जाच एजन्सियां हैं, आज मजबूरन उनसे ऐसा काम कराया जा रहा है, क्योंकि दबाव इन अधिकारियों पे इतना ज़्यादा है, कि न्याय पूर्वक जाच नहीं हो पाती है, जाच केवल विपक्षकी होती है, हमको जाच से कोई डर नहीं है, लेकिन जो सच्चाई है, जो सच्चाई है, हम यार दिलाना चाहेंगे, उन जाच एजन्सियों को, कि विजय मालिया कहां है भीया, कहां है नीरव मोदी, कहां है मेहूल चौक्सी, और ललित मोदी जी, सितो अब सुष्विता सेन मिल लेती है, और हाल में ही उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी, कि सुष्विता सेन उनकी गल्फ्रेंड है, लेकिन जाच एजन्सियों के लिए, जो देश के अड़बो, खड़बो, पैसा जो दे मॉनिटाइजेशन में, नोट बंदी में, जो बैंक में जमा किया, लोगों ने, उसको लेकर के जो लोग भागे, लोन लेकर के जो भागे, यानि बैंक जिससे नुक्सान में आ गई, घाटे में आ गई, कई बैंक के बंद हो गई, आज उसको कोई ने ढूंड रहा, ढूंडा किसको जाता है, तो कॉंग्रेस के लोगों को, आर जेडी के लोगों को, टी ए कि लोग हो इन लोगों का देखो भाईया दो तरीका है जो भाजपा की जो सोच है जो भाजपा की यही सोच है इस रूप में काम करती है जो बिक्एगा उसको खरीदो यह पहली सोच दूसरा सोच कि जो डड़ेगा उसको डड़ाओ यही दो सोच से भाजपा काम कर रही है और अफसोस है तरस है आता है हमको उस जांच एजिंसियों पे कि आज एक गुलाहाम के रूप में लोग काम कर रहे हैं और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो जो जांच अधिकारी इन सारे चीजों में लिप्त है जो विपक्षी नेताओं के यहां जूठा मुकदमा करके फसाने का काम करते हैं उनका प्रमोशन तुरंट हो जाता है आप रिकॉर्ड चेक कर लिजे जो जो आरो कहीं भी रहा हो उसका प्रमोशन तादकालीन हुआ है उसको इनाम मिला है चिंता इस बात की करदी चाहिए कि जो लोग कहते थे कि नोट बंदी के बाद भरष्ट चार मिटेगा आतंगवादी घटा है घटेंगी आज उनके शाचन में भरष्ट चार बढ़ा है देश के संपत्यों को बेचा जा रहा है और आतंगवादी घटना है बिहार जैसी धर जाच पे नाम में शामिल जाचों में आ रहा है तो यह कहीं ना कहीं से जो लोग दावा करते थे आप बताओ पचीस-पचीस करोर, पचास-पचास करोर रुपे नगत बरामद हो रहा है तो आप करपना कीजे कि इनका जूठा वादा था कि नहीं था दी मॉनेटाइजेशन का नोड़ पंदिका